हाई फ्रेंड्स मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ रोस फ्लावर लटकन तो देखिए मैंने यहाँ पे पहले से एक बना दिया है और मैंने यहाँ पे दो टुकड़े लिये हैं कपड़े के कपड़े को कटिंग कर लिया है चार इंच की लंबाई और चार इंच की चोड़ाई बाद में मैंने इसे फॉल्ट कर लिया और दोरी बीच में लगा ले इस कोने के पाट को उस कोने के तरफ और उस कोने के पाट को इस कोने के तरफ कर देंगे और हम अब इसे सीलाई कर सीलाई करते वक ध्यान रखना कि कपड़ा आगे पिछे न हो जाए बाद में बच्चा हुआ कपड़ा काट देंगे और अब इसे हम फिर से सीलाई कर लेंगे वो भी एसे बारिक करके यह हमारी सीलाई हो गई अब हम इसे बचा हुआ कपड़ा फिर से काट लेंगे और अच्छे से देख लेना कि सीलाई आपके आ गई है या नई यह हमारा एक कलर का कुलाब हो गया अब हम दूसरा बनाएंगे ध्यान से देखना पहरे तो हम पहले की तरफ फॉल्ड कर लिया है और अब वैसे ही कर लेंगे और हम अब सीलाई लगा लेंगे और फिर से यह बच्छे हुए कपड़े को काट लेंगे फिर से हमेंसे बारिक करके सीलाई कर लेंगे तो यह हमारा गुला रेडी हो गया तो देखिए पहले मेंने जैसा बनाया था वैसा ही हो गया यह तो यह हमारे रोज लटकर रेडी हो गये है झाल झाल